So hello guys everyone welcome back to the channel. आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाला है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के बारे में internal sliding के ऊपर। क्या internal sliding होती है, इससे आपको क्या बेनिफिट देखने को मिलता है, कैसे आपकी ब्रांच चेंज होती है internal sliding से और कैसे अप्लाई करना है, पूरी ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं। तो इस वीडियो को आपको कुछ नहीं करना, प्लीज़ शुरू से एंड तक पूरा देख लेना। और आने वाले वीडियोस के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि spot round के दौरान कौन सी कौन सी कॉलेजेस के अंदर कितनी कितनी सीट है जो वैकेंट है, वो भी हमारे यूट्यूब चैनल में बताता रहूंगा। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बेल आइकन जरूर से दबा सकते हो मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं internal sliding होता क्या है, क्या इसका प्रोसीजर होने वाला है, उसके बारे में बात करें तो internal sliding आपके लिए एक ऐसा जरिया है जिससे आप अपनी ब्रांच जो चेंज करते हो, चेंज कर सकते हो अपनी कॉलेज के अंदर। जैसे कि आपको एमबीएम के अंदर सिविल ब्रांच मिली थी और आपको इलेक्ट्रिकल चाहिए या फिर IT चाहिए या सीएस ब्रांच चाहिए, तो आपको जो आपकी कट ऑफ है वो क्लियर होगी और आपको कैसे अप्लाई करना उसके बारे में बात करेंगे। तो जैसे कि आपको एमबीएम के अंदर आपको सिविल ब्रांच मिली है, आपको इलेक्ट्रिकल ब्रांच चाहिए तो उसके लिए आपको internal sliding के ऊपर अप्लाई करना होगा। और ये जो internal sliding का प्रोसीजर होता है ओनली फॉर ये इंस्टीट्यूट के लेवल पर होता है, अपनी जो कॉलेज का लेवल होता है उसी के ऊपर होता है, REAP, REAP के अंडर में नहीं होता है ये। और आपको ये अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में बात करें, जो भी आपकी जो कॉलेज है, जैसे कि आपकी एमबीएम कॉलेज है, एमबीएम कॉलेज के अंदर आपको सिविल ब्रांच मिली है तो आपको उसके लिए इलेक्ट्रिकल चाहिए, तो इलेक्ट्रिकल के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। क्रोम क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको वहाँ पे टाइप करना है M B M, M B M university internal sliding. आपको वहाँ पे जाने के बाद आपको वहाँ पे सबसे पहली जो वहाँ पे लिंक निकल कर आएगी उसके ऊपर क्लिक करना है, वहाँ पे जाके आप, आ, अपने, अपने लिए अप्लाई कर लेना होगा internal sliding के लिए। और वो जो आपको फॉर्म है जो फिलअप करना होगा internal sliding के लिए, और कौन सी कौन सी ब्रांच आपको वो, आ, उसके अंदर आपको प्रेफरेंस करनी होगी। जैसे कि आपने REAP के अंदर में आपने जो भी ब्रांचेज जो फुलफिल करी थी, चॉइस फिलिंग है जो फुलफिल करी थी, तो उसके बेसिस पे आपको जो आपको जो कॉलेज मिली है, जो ब्रांच मिली है, उसके बेसिस पे बिल्कुल भी डिसाइड नहीं होगा। उसके लिए आपको एक नई और नई ब्रांच, नई नई चॉइस फिलिंग है जो आपको फुलफिल करनी होगी उसके लिए internal sliding के लिए। तो आपको वहाँ पे जो फॉर्म नंबर और पासवर्ड डालने होंगे, आपकी जो, जो भी वेबसाइट है कॉलेज की उस पर जाके आपको गूगल पे जाके आपको वेबसाइट के लिए सर्च कर लेना है internal sliding. वहाँ पे जाके आपको फॉर्म नंबर और आपके पासवर्ड डालने हैं और वहाँ पे आपकी जो रिसिप्ट है, जो आपकी फीस की रिसिप्ट है वो आपको लगानी है वहाँ पे internal sliding के दौरान। तो फिर आप internal sliding के लिए अप्लाई हो जाओगे। उसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, ऑफलाइन कुछ भी प्रोसीजर नहीं होता है। ऑफलाइन भी होता है किसी किसी कॉलेज में, तो ज़्यादातर कॉलेजेस के अंदर ऑनलाइन ही होता है, तो आप जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। अगर आप ctae के अंदर हो तो ctae के लिए भी आपको सेम प्रोसीजर करना है, ctae udaipur लिखना है, ctae udaipur college, और आप internal sliding लिख देना आके, और आपका जो फॉर्म है आपको फिलअप करना होगा और आपकी जो फॉर्म नंबर और पासवर्ड है वो आपको डालने होंगे। सेम टू सेम rtu में भी होने वाला, rtu में भी कोई चेंजेस नहीं है। और अगर कोई प्राइवेट कॉलेज है उसका थोड़ा बहुत अलग सीनियर चेंज हो सकता है। ये मैंने आपको गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए बताया, गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए कैसे आप internal sliding के ऊपर अप्लाई कर सकते हो और अप्लाई करके अपनी जो ब्रांच है, जो भी आपको ब्रांच मिली है वो आपको चेंज करने का मौका मिल सकता है। एक और ये एक upward movement नहीं होता है, बस इसके दौरान आपकी जो upward movement में क्या होता है, मेनली आपको कॉलेज चेंज करने को मिलता है। इसके अंदर ओनली फॉर आपकी जो ब्रांच होती है वही चेंज होती है, ना कि आपकी कॉलेज चेंज होती है। आपकी कॉलेज के लेवल पर ये internal sliding का ऑप्शन होता है और कॉलेज के लेवल पे ही आप अपनी ब्रांच है जो चेंज कर सकते हो internal sliding के दौरान। और internal sliding के लिए जो भी अदर कैटेगरी होती है, जैसे कि पीडब्ल्यू कैटेगरी होती है, एससी कैटेगरी होती है, एसटी कैटेगरी होती है, उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है internal sliding के दौरान, क्योंकि उनको जो ब्रांचेज है उनको अच्छी खासी ब्रांचेज मिल जाती है internal sliding के दौरान। अगर उनको अच्छी खासी ब्रांचेज नहीं मिली है तो internal sliding के ऊपर अप्लाई करके वो अपनी जो ब्रांच है वो चेंज करा सकते हैं। और एससी और एसटी वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो अदर कैटेगरी के होते हैं, जो पिछड़े कैटेगरी के स्टूडेंट्स होते हैं, उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है internal sliding के दौरान। और बहुत से बच्चे ये भी सोच रहे होंगे भैया कि जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो उन्होंने जो reporting करवा ली होगी सिक्स्थ राउंड के रिगार्डिंग, जिसको भी अच्छी खासी जो ब्रांचेस मिली होगी उन्होंने ले ली होगी, तो internal sliding के दौरान कैसे ब्रांचेस खाली रह सकती है? मैं आपको बता देता हूँ, जो भी स्टूडेंट जो स्टूडेंट एडमिशन नहीं लेते, जो एडमिशन विड्रॉल ले लेते हैं, तो उनकी जो सीट होती है वो भी internal sliding के दौरान फुलफिल की जाती है, spot round के दौरान फुलफिल की जाती है। और जो भी स्टूडेंट reporting करवाने नहीं जाते हैं तो उनकी भी सीट वैकेंट रहती है, तो उनके लिए भी जो spot round का जो क्राइटेरिया है उससे फुलफिल कर दी जाती है सीट्स, और internal sliding से जो सीट है जो फुलफिल कर दी जाती है। तो आज इस video के अंदर मैंने आपको बताया, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी है internal sliding के ऊपर, कैसे आपको अप्लाई करना है और क्या आपको बेनिफिट देखने को मिलता है और कौन से स्टूडेंट्स को ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलता है इस internal sliding के लिए। तो आज इस video के अंदर आज इस video के अंदर मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी है। तो इस video को आपको कुछ नहीं करना है, प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना जिनको नहीं पता internal sliding क्या होती है, क्या इसका प्रोसीजर होने वाला है, तो उनके साथ इस video को जरूर से शेयर कर देना। एंड हमारे यूट्यूब चैनल पर मैं ऐसी वीडियोस में प्रोवाइड कराता रहता हूँ, जैसे कि ऑनलाइन कोर्सेज हो गया, स्कॉलरशिप हो गया, कॉलेज रिव्यू हो गया, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसी मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। और आने वाले वीडियोस के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि spot round के दौरान कौन से कौन से कॉलेजेस के अंदर कितनी कितनी सीट है जो वैकेंट है, तो आप जाके एडमिशन ले सकते हो ईजिली। तो आज इस video के अंदर इतना ही रखते हैं, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट video के साथ में। Till then have a good day, bye bye.